बेवफाई नहीं करने का, बेवफाई।
इस दुनिया में ना जाने हमने ऐसी कितनी कहानियाँ सुनी और पढ़ी होंगी जिसमें लोग अपने प्यार के खातिर क्या कुछ नहीं करते। पर कभी-कभी कुछ रिलेशनशिप्स ऐसे होते हैं जिसमें नफ़रत और गुस्सा बढ़ जाने की वजह से वो एक दूसरे की जान तक ले लेते हैं और किसी की जान लेने के बाद ऐसे लोगों को जरा सा पछतावा तक नहीं होता। ऐसे ही अपनी सनक में मशरूफ़ एक आदमी ने अपनी गर्लफ्रेंड की जान ले ली, क्योंकि उसे शक था कि उसकी गर्लफ्रेंड का अफेयर किसी और के साथ भी है। और टाइम के साथ साथ ये शक हकीकत में भी बदल गया, क्योंकि सनकी आदमी को अपनी गर्लफ्रेंड के खिलाफ प्रूफ मिल गए थे, पर उससे बात करने के बजाय ये आदमी उसके मर्डर की प्लानिंग करने लगा और शादी के बहाने वो उसे एक होटल में लेकर गया जहां उसने उसका मर्डर कर दिया। इतना ही नहीं, उसे मारने के बाद उस आदमी ने इंस्टाग्राम पर उसी लड़की के अकाउंट पर एक लाइव वीडियो अपलोड किया जिसमें वो कहता दिखता है कि बेवफाई करने की सज़ा है सिर्फ मौत। उस वीडियो में वो उस लड़की की डेड बॉडी भी दिखाता है। तो आखिर क्या है पूरा मामला, इस पूरे कांड के पीछे की वजह क्या थी, जानते हैं आज की इस वीडियो में। Hey everyone, welcome back to the another video. I am Bhawna and you are watching Bhawna Clips. 6 नवंबर 2022 को Jabalpur के मेखला रिजॉर्ट में रूम नंबर 5 में गुजरात का रहने वाला अभिजीत पाटीदार और Jabalpur की रहने वाली राखी मिश्रा एक साथ रुके थे। ये कपल इस होटल में 6 नवंबर को चेक इन करते हैं और अगले दिन 7 नवंबर को कुछ ऐसा होता है जिससे पूरे होटल स्टाफ के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। इस होटल की सीसीटीवी फुटेज के अकॉर्डिंग दोपहर के तीन बजकर तिरपन मिनट पर राखी मिश्रा अपने रूम में जाते हुए दिखती है। इसके बाद अभिजीत पाटीदार साढ़े पाँच बजे के करीब उस रूम से निकलता हुआ दिखाई दिया, जिसके बाद वो वहां वापस ही नहीं आया। यही वो डेढ़ घंटे थे जिसमें कत्ल हुआ था और कत्ल के बाद इस सनकी आशिक ने एक लाइव वीडियो बनाया जिसमें वो कह रहा है कि वो बेवफा है और बेवफाई की सजा है मौत। अभिजीत रूम को लॉक करके बाहर जाता है, लेकिन फिर वो कभी वापस ही नहीं आता, ना ही वो लड़की इस रूम से बाहर निकलती है। मतलब शाम के बाद से ही ना तो उस कमरे के अंदर कोई गया था और ना ही उस कमरे से कभी कोई बाहर निकला था। और फिर अगले दिन भी 8 नवंबर को जब ब्रेकफास्ट के लिए रूम नंबर 5 का गेट नहीं खुला तो फिर रिजॉर्ट वालों को कुछ शक हुआ, जिसके बाद वहाँ के ओनर डुप्लीकेट की से उस रूम का गेट खोलते हैं, जिसके बाद वहाँ का नज़ारा देखकर सबके होश उड़ जाते हैं। अंदर बेड पर पड़ी थी उस लड़की की लाश, जिसके गले और हाथ की नस कटी हुई थी, साथ ही पास में दो ब्लेड्स भी पड़े हुए थे। ये देखकर सब घबरा गए और फौरन पुलिस को कॉल किया। जब पुलिस वहाँ पहुँचती है तो देखती है कि किसी ने बड़ी बेरहमी से इस लड़की का मर्डर किया था, जिसके बाद रूम से सारे एविडेंसेस को पुलिस ने कलेक्ट कर लिया। पुलिस उस रिजॉर्ट से उन दोनों का आधार कार्ड कलेक्ट करती है, जिससे उनका नाम पता चलता है। लड़के का नाम अभिजीत पाटीदार और लड़की का नाम राखी मिश्रा था। इसके बेसिस पर आगे की छानबीन शुरू होती है, लेकिन पुलिस को काफ़ी टाइम तक कोई लीड नहीं मिल पाती।
जिसके बाद उस कमरे से निकाले गए फिंगरप्रिंट को स्कैन किया गया तो पता चला कि ना तो उस लड़के का नाम अभिजीत था और ना ही उस लड़की का नाम राखी था। अपेरेंटली उन दोनों ने रिजॉर्ट में चेक इन करने के लिए फेक आधार कार्ड का यूज़ किया था और उनका असली नाम था हेमंत भड़ाने और शिल्पा झरिया। साथ ही जब पुलिस ने हेमंत का fingerprint national automated fingerprint identification system में स्कैन किया तो उसकी पूरी की पूरी कुंडली सामने आ गई। हेमंत के ऊपर नासिक में कई सारे क्रिमिनल केसेस ऑलरेडी रजिस्टर्ड थे। अब फाइनली पुलिस को इस केस में एक लीड मिल गई और उसके बेसिस पर उन्होंने आगे की इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की। उन्हें एक टैक्सी ड्राइवर ने यह बताया कि उसने हेमंत को सियोनी डिस्ट्रिक्ट के लखनदान के एटीएम में पैसे निकालते हुए देखा है, जिसके बाद पुलिस उस एटीएम में गई और वहां की सीसीटीवी फुटेज निकलवाई, जिससे ये पता चला कि वो शिल्पा का एटीएम कार्ड यूज़ कर रहा था। अब पुलिस ने उस डेबिट कार्ड की एक्टिविटी को ट्रैक करके हेमंत के मूवमेंट्स को ट्रैक करना शुरू किया। हेमंत हर बारह घंटे में अपना लोकेशन चेंज कर रहा था ताकि कोई भी उसे पकड़ ना पाए और 10 दिन में करीब उसने 4000 किलोमीटर ट्रैवल कर लिया था। लेकिन फाइनली राजस्थान से अजमेर जाते हुए रास्ते में ही पुलिस ने उसे पकड़ लिया और उसे अरेस्ट कर लिया गया। साथ ही उसके पास से शिल्पा का एटीएम कार्ड, डेढ़ लाख रुपए कैश और सोने की ज्वेलरी मिली जो कि शिल्पा की ही थी। हेमंत को अरेस्ट करके पुलिस स्टेशन लाया गया और उसने फाइनली कन्फेस किया कि उसने ही शिल्पा को मारा था। पर उसने शिल्पा को क्यों मारा था? उसने बताया कि मर्डर करने से पहले रूम में उसने बहुत तेज वॉल्यूम में गाने चलाए थे ताकि उसकी आवाज़ बाहर ना जा सके, जिसके बाद उसने शिल्पा के गले और कलाई को काटा और उसकी बॉडी को रजाई में फोल्ड करके वहीं पर छोड़ दिया था। उसके बाद सात नवंबर को वो वहां से फरार हो गया। हेमंत फरार तो हो गया था, लेकिन उसके बाद वो शिल्पा की इंस्टाग्राम आईडी से पिछले पाँच दिन में एक के बाद एक पोस्ट करने लग गया, जिसमें वो शिल्पा की बेवफाई के सबूत सबको दिखाता है। उनतीस साल का हेमंत भड़ाने नासिक महाराष्ट्र का रहने वाला था और एक रिस्पेक्टेड मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता था। हेमंत का फाइनेंशियल बैकग्राउंड भी वैसे तो ठीक ठाक था और उसे साइबर की अच्छी खासी एजुकेशन मिली थी, लेकिन उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा अमीर होने की सनक थी। इस वजह से उसने कई सारे क्राइम्स एंड फ्रॉड किए थे। पुलिस ने जब उसका बैकग्राउंड छाना तो पता चला कि उसके ऊपर कम से कम चालीस क्रिमिनल केसेस हैं। इनफैक्ट पास्ट में उसे एक साल की जेल भी हुई थी किसी की बाइक चुराने के मामले में। हेमंत के most of the Google searches भी इसी बेसिस पर थे कि किसी के साथ ऑनलाइन फ्रॉड कैसे कर सकते हैं। इन सब फाइंडिंग्स के बेसिस पर यह क्लियर हो गया था कि हेमंत का हमेशा से एक क्रिमिनल माइंडसेट था और ये कोई सर्टेन इंसिडेंट नहीं था। सबसे अहम बात तो ये थी कि शिल्पा इस वेब में फंस गई और वो हेमंत के इंटेंशंस को नहीं समझ पाई। हेमंत 21 साल की शिल्पा झरिया से मिला और दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। इसके बाद दोनों रिलेशनशिप में भी आ गए, लेकिन हेमंत को शिल्पा के ऊपर शक होने लगा क्योंकि वो अक्सर दूसरे लड़कों के साथ अपने इंस्टाग्राम पर पिक्चर्स पोस्ट करती रहती थी। साथ ही हेमंत के ही एक दोस्त जितेंद्र ने उसे बताया कि शिल्पा का उसके साथ भी अफेयर चल रहा है, जिसके बाद हेमंत आग बबूला हो गया और शिल्पा से बदला लेने की उसने ठान ली। कोर्ट में ये भी बताया कि शिल्पा का मर्डर करने के लिए उसे जितेंद्र ने ही गाइड किया था।
मिलने के बहाने से उसने शिल्पा को उस रिजॉर्ट में बुलाया और दोनों ने फेक आधार कार्ड के बेसिस पर वहाँ पर स्टे किया था। यहाँ पर शिल्पा अपनी ज्वेलरी लेकर क्यों आई थी और वो अपनी फेक आईडी दिखाने के लिए क्यों मान गई थी, ये क्लियर नहीं है। हो सकता है कि हेमंत ने उसे भागकर शादी करने का झांसा दिया हो और इसी झांसे में शायद उसने स्टेप लिया होगा। पर आपको क्या लगता है, शिल्पा ने ऐसा क्यों किया होगा? कमेंट सेक्शन में अपनी ओपिनियन ज़रूर शेयर करना। सो लेट्स कंटिन्यू. इसके बाद उस रिजॉर्ट में हेमंत ने शिल्पा का गला काटा और हाथ की नस काटकर उसे बेड पर ही मरने के लिए छोड़ दिया। उसका मर्डर करने के बाद हेमंत ने उसी के इंस्टाग्राम पर वीडियो बनाकर पोस्ट की थी, जिसमें वो कह रहा था बेवफाई नहीं करने का। बेड पर शिल्पा की बॉडी चादर से ढकी हुई थी और वो बस अपनी लास्ट सांस ले रही थी। साथ ही उसने वीडियो में बताया था कि वो पटना का एक ट्रेडर है और शिल्पा उससे 21 लाख रुपए ठगकर भागकर Jabalpur आई थी, जो कि झूठ था। इसके बाद हेमंत ने इंस्टाग्राम पर एक और पोस्ट डाली जिसमें उसने कहा था, बाबू हेवन में फिर मिलेंगे। बट अब फाइनली हेमंत पुलिस की हिरासत में है और उसके ऊपर सेक्शन 302 मर्डर और 201 crime करके भागने के चार्ज लगाए गए और इस वक्त वो जेल की हवा काट रहा है। आज के टाइम में एक दिन भी ऐसा नहीं है जिस दिन हम ऐसे मर्डर्स और crime की बातें नहीं सुनते। ऐसे ही एक केस हुआ था यूपी के Bulandshahr में, जहां पर अदनान नाम के आशिक ने अपनी गर्लफ्रेंड का मर्डर कर दिया था। इसके बाद वो भी पुलिस के सामने लाइव रिकॉर्डिंग पर यह कहता हुआ दिखा था कि बेवफाई की सज़ा सिर्फ मौत है। तो अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं। इस पूरी वीडियो को लेकर आपके क्या ओपिनियन है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में किसी नए केस के साथ।